तो आज हम करेंगे class twelfth R B S C की सेकंड बुक पनोरमा का chapter number eight the gift of magi, जिसके राइटर हैं o henry. तो देखिए दोस्तों, बेसिकली ये चैप्टर भी एक लव स्टोरी है जिसके अंदर दो कैरेक्टर्स हैं, एक डेला और एक है मिस्टर जेम्स डिलिंगम यंग्स। दोनों की कास्ट तो डिलिंगम यंग्स है, डिलिंगम यंग्स है और जो फीमेल कैरेक्टर उसका नाम है डेला और मेल कैरेक्टर उसका नाम है जेम्स, उसको निकनेम बोलते हैं जिम। तो ये जो चैप्टर है इसका मॉरल तो यही है कि जो पुअर कपल्स होते हैं उनके पास में देने के लिए कोई एक्सपेंसिव चीज़ें नहीं होती या फिर कोई भी जो कस्टमर कस्टमरी आइटम्स होते हैं वो सब वो एक्सचेंज नहीं करते क्रिसमस वाले दिन। वो अपनी जो इम्पोर्टेंट पोजीशंस होती है, जो खुद की जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो चीज़ें होती हैं उनको अपने लव के लिए, अपने प्यार के लिए एक दूसरे को डोनेट कर देते हैं, एक दूसरे को गिफ्ट कर देते हैं। तो ये इसका मॉरल रहता है। तो इस स्टोरी को स्टार्ट करते हैं आप। इसके अंदर है डेला नाम की एक लड़की है और उसका हस्बैंड है जिम। तो क्रिसमस का टाइम है। क्रिसमस के टाइम में क्या होता है, जो फॉरेन कंट्रीज़ में एक कस्टम होती है, एक रीति रिवाज होता है कि गिफ्ट्स का एक्सचेंज होना चाहिए उस टाइम। जैसे हम दिवाली में स्वीट्स का एक्सचेंज करते हैं इंडिया के अंदर, वैसे फॉरेन के अंदर क्रिसमस पे गिफ्ट्स देते हैं एक दूसरे को। जो भी कपल्स होते हैं, जो भी जिन लोगों से आप प्यार करते हो, फ्रेंड्स, फैमिली, उन सबके साथ में गिफ्ट्स का एक्सचेंज होता है। तो डेला भी ये चाहती है कि मैं भी मेरे हस्बैंड को गिफ्ट दूँ। तो डेला की और जो जिम की इनकम है, वीकली इनकम उनकी ट्वेंटी सेंट्स है, सॉरी ट्वेंटी डॉलर्स है। तो ट्वेंटी डॉलर्स में तो काम चला मुश्किल होता है। तो ट्वेंटी डॉलर्स करते करते मान लो वो सोच रही है बचा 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 के उसने ट्वेंटी डॉलर्स में से सेविंग कर करके एक डॉलर और एट्टी सेवन सेंट्स इसने बचा के रख लिए। मतलब पिछले दो तीन महीनों से कोशिश कर रही थी क्रिसमस की, अपने हस्बैंड को गिफ्ट देने के लिए सेविंग कर रही थी पिछले दो महीनों से, और इसने रुपए कितने बचे, एक डॉलर और एट्टी सेवन सेंट्स। ये इनकी पॉवर्टी का लेवल है। तो इसने सोचा भाई इतने रुपये में तो कुछ होगा नहीं, तो फिर प्यार तो बहुत था कि उसको गिफ्ट तो देना ही है मेरे हस्बैंड को। तो क्रिसमस पास आस पास में था, नेक्स्ट डे था क्रिसमस, उसे एक दिन पहले की सारी स्टोरी चल रही है। तो इन ये फिर थोड़ी दुखी हो जाती है, कांच की विंडो में देखती है कि क्या हो रहा है, क्या करना चाहिए, अब कैसे होगा। तो फिर इसमें अचानक माइंड में क्लिक होता है अपने बाल के बारे में। इसके जो हेयर है बहुत लंबे हैं और एक इसमें आपका जो वर्ड यूज़ किया हुआ है ब्राउन वाटर कैस्केड, मतलब जो भूरे पानी का झरना होता है उससे इसके जो हेयर है उसको कंपेयर किया गया, इसके बालों को उस तरह से कंपेयर किया गया, उस तरह से उसमें रिपलिंग होती है, उस तरह से उसमें शाइनिंग है। तो फिर जो डेला है वो अपनी जो सिटी की गलियाँ हैं उसमें घूमना शुरू हो जाती है कि गिफ्ट लूँ, कहाँ से लूँ, कहाँ से पैसों की व्यवस्था करूँ। तो फिर उसके माइंड में जो आइडिया आया था अपने हेयर को बेचने का, तो उस आइडिया को साथ में लेके वो निकलती है। तो रास्ते में उसको एक बोर्ड दिखता है, मैडम सोफ्रिन। तो मैडम सोफ्रिन के बोर्ड पे लिखा हुआ था कि वहाँ पे हेयर बेचे जाते हैं, हेयर खरीदे जाते हैं, ये सब मतलब जो बालों का काम था सारा वो सैलून टाइप का था ये, जहाँ पे मैडम सोफरी नाम की जो लेडी है वो बालों का काम करती थी। तो मैडम सोफरीन सोफरीन नाम तो बहुत ही शानदार है, पर जब उसने डेला ने उस डेला उससे मिली सोफरीन से तो बहुत ही भयानक टाइप सी थी वो, बहुत ही बड़ी सी ब्लैक कलर की, लंबे लंबे उसके बाल, अजीब सी दिखने वाली थी एकदम। उसकी जो एक्सपेक्टेशन थी कि सोफरीन इस तरह से होगी, उसके पूरी विपरीत निकली वो। उसको फिर उससे कुछ मतलब नहीं था। उसने कहा मेरे बाल चेक कर लो और कितना इसकी रेट है वो मेरे को बता दो। तो सोफरी ने बाल चेक किए, उसने बताया ट्वेंटी डॉलर्स। तो उसने कहा फटाफट मेरे को ट्वेंटी डॉलर्स दे दो, मेरे को फ्री कर लो बाल काट के। तो बाल कटवा के आ गई और बीस डॉलर लेके गिफ्ट शॉप में घूमना शुरू कर दिया। तो उसने सिटी के लगभग सारे गिफ्ट शॉप में जा चुकी थी वो। वो चाहती थी मैं मेरे हस्बैंड को बढ़िया से बढ़िया गिफ्ट दूँ, प्रीशियस गिफ्ट दूँ, जिसके अंदर एम्बिशंस हो, इमोशंस हो। फालतू ऐसे जो मटेरियलिज्म वाला गिफ्ट होता है, भौतिकता वाला गिफ्ट है, वो उसको देना पसंद नहीं था। उसने कहा जो गिफ्ट उस मेरे जो हस्बैंड है उसके लिए ज़रूरत हो, ज़रूरत वाला हो और उसके ऊपर बेस्ट सूट करे वो गिफ्ट लूँगी मैं। तो बहुत सारी शॉप्स घूमी, एक शॉप में गई तो अलग अलग चीज़ें देखती रही, कभी कुछ कभी कुछ, पर उसका कभी कोई ऐसी चीज़ तो उसके बजट के बाहर चले जाती, कोई बजट के अंदर रहती पर बढ़िया नहीं लगती उसको। इस तरह से चलता रहा। फिर उसको एंड में एक आइडिया आया कि जो जैम है, मतलब जिम, जिम के पास में गोल्ड वॉच है जो उसके दादाजी ने पापा को दी थी और पापा ने उसको दी थी, जिसके ऊपर वो बहुत प्राइड लेता है या फिर उसकी वो उसके ऊपर उसको बहुत घमंड है कि मेरी वॉच है किसी के पास नहीं इस तरह की घड़ी। पर उस वॉच के अंदर जो बेल्ट है ना, वो बेल्ट है वो चमड़े का है, पर इसलिए का इसके कारण वो पहनता नहीं उसको। जब वो काम पे जाता है उसको शर्म आती है कि ऐसा बेल्ट पहन के जा रहा हूँ तो अजीब लगता है उसको। तो घड़ी को अपने जेब में रखता है और टाइम देखना हो तो जेब में से निकाल के उसको टाइम को चेक करता है क्या टाइम हुआ है। तो फिर डेला को माइंड में पूरी स्टोरी आती है कि जिम को उस घड़ी में एक अच्छा बेल्ट मिल जाए तो उसके लिए बहुत बढ़िया होगा। तो वो प्लेटिनम की एक फॉब चेन देखती है। प्लेटिनम की फॉब चेन मतलब प्लेटिनम की एक चेन होती है जो अपन गोल्ड की वॉच है, वॉच के अंदर जो पट्टा होता है उसका चमड़े का, उसकी जगह वो प्लेटिनम फॉब चेन आती है। तो उसने उस फॉब चेन को, जो प्लेटिनम की चेन है उसको ख़रीदा वहाँ से। उसने उसको बीस नहीं इक्कीस डॉलर में ख़रीदा और उसके पास केवल अब बचे थे एट्टी सेवन सेंट्स, मतलब एक डॉलर अट्ठासी सत्तासी सेंट उसके पास पहले थे, बीस डॉलर मैडम सोफरी ने दिए, इक्कीस डॉलर उसने घड़ी ली और एट्टी सेवन सेंट उसके पास बचे थे बचे थे। अब वो घर पे आ गई उस प्लेटिनम फॉब चेन को लेके। घर पे आके शाम हो गई थी तब तक और क्रिसमस का टाइम था, तो वो घर से वो जिम के आने का टाइम होने वाला था। तो वो खाना वाना बना के मतलब पूरी रेडी होके जो दरवाज़ा है उसके पीछे बैठ गई जिम को सरप्राइज़ करने के लिए। और वो उसको जब वेट कर रही थी उसके माइंड में बहुत से थॉट्स आने स्टार्ट हो गए कि जिम मेरे से प्यार करना बंद नहीं कर दे, मेरे बाल छोटे होने के कारण उसको इस तरह की फीलिंग्स आ रही थी, इस तरह डर लग रहा था उसको। उसने जो उसके छोटे से बाल रह गए थे अब उसको कर्ल कर लिया और वहाँ पर जाके बैठ गई। जैसे जिम आया, जिम अपनी शूज़ की आवाज़ जैसे जिम की सुनी उसने तो उसमें घबराहट थोड़ी और ज़्यादा पैदा हो गई। उसने गेट खोलते जिम आगे आगे गया और उसने पीछे देखा डेला बैठी थी। तो डेला और जिम दोनों मिले आपस में और <clears throat> डेला को जिम के ऊपर दया आने लग गई क्योंकि बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी और उसको एक रेन कोट की ज़रूरत थी, पर वो अफोर्ड नहीं कर पा रहा था उस चीज़ को। ऐसे ऐसे थॉट्स है उसके माइंड में। फिर दोनों मिले तो फिर डेला ने उस जिम के लिए अपना गिफ्ट बताया, जो प्लेटिनम फॉब चेन थी। तो उसने अपना गिफ्ट बताया तो जिम ने ठीक है कहा, ठीक है। और जिम ने अपना गिफ्ट बताया। तो जिम ने कहा, मैं भी क्रिसमस के लिए, क्रिसमस पे तेरे को कुछ देना चाहता था। तो उसने जो कॉम्ब है एक, जो कंघा होता है, एक बढ़िया सा कंघा जो सीप होता है ना समुद्र वाले, उससे जो उसको डिज़ाइन किया हुआ था तो उस कंघे को उसको बहुत दिनों से चाहती थी कि वो कंघा मेरे को मिल जाए और उसकी बहुत इच्छा थी डेला की इस कंघे को लेने की। तो जिम बहुत मेहनत करके, मेहनत किस तरह से की उसने अपनी घड़ी को बेच दी। मतलब जिस घड़ी के लिए डेला चेन लेके आई थी, उसी घड़ी को जिम ने बेच दी। और क्या ले गया? कंघा ले गया। अब कंघा डेला के काम का नहीं है और वो जो चैन है वो जिम के काम की नहीं है। कंघा डेला के काम का क्यों नहीं? डेला ने अपने बाल बेच दिए उसके लिए चैन लेने के लिए और जिम ने अपनी घड़ी बेच दी उसका कंघा लेने के लिए। तो ये स्टोरी चली। इसके बाद दोनों ने गिफ्ट एक्सचेंज किए, दोनों रोने लगे कॉर्नर में बैठ के, ये क्या हो गया। फिर दोनों ने अपने गिफ्ट्स को साइड में रखे, फिर उन्होंने कहा अपन क्रिसमस सेलिब्रेट करेंगे अपने प्यार से, कोई मटेरियल को साइड में रखते हैं, अब सभी चीज़ों को, भौतिकता को अब बस इमोशंस के साथ सेलिब्रेट करेंगे क्रिसमस को। तो इससे मॉरल ये मिलता है कि जो लव है, जो प्यार है, वो बड़ी बड़ी पोजीशन या बड़ी बड़ी चीज़ें, एक्सपेंसिव कार्स ये वगैरह वगैरह, सीन्स ऑफ सोशल मीडिया, इन सबसे नहीं एक्सप्रेस होता। अगर फीलिंग्स हो इंसान के अंदर, वो अपने जो बाल है या बाल तो एग्जाम्पल है एक इमोशन का, इस तरह की चीज़ों को डोनेट करके भी अपने लव को एक्सप्रेस कर सकता है। तो gift of magi जो टाइटल है ये क्या सजेस्ट कर रहा है, मैजाई वो लोग थे, वो बुद्धिमान लोग जिन्होंने ये जो क्रिसमस की गिफ्ट देने की प्रथा डेवलप की थी, वो तो बहुत रॉयल रॉयल गिफ्ट देते थे जो जिन्होंने इन्वेंट किया था। पर पोएट ने ये कहा, राइटर ने ये कहा है कि जो डेला और जिम है ये सबसे ज़्यादा बुद्धिमान है, सबसे ज़्यादा या सबसे बेस्ट मैजाई है इस वर्ल्ड के, कि these are the best magi of the world. कौन? डेला और जिम। तो यहाँ पे चैप्टर ख़त्म हो जाता है। और इस चैप्टर में जो इंपॉर्टेंट फ्रेजेज है वो आपको बता रहा हूँ। इसमें बीच में एक जगह आई थी जहाँ मैंने आपको बताया नहीं, जो डेला के हेयर है वो एक ब्राउन वाटर कैस्केड की तरह है जिसके ऊपर वो बहुत प्राउड प्राइड फील करती है, और जिम की घड़ी है उसके ऊपर वो बहुत प्राइड फील करता है। तो जो डेला के हेयर है उसको तो क्वीन शिबा की जेलेसी से कंपेयर किया गया है, और जो जिम की घड़ी है उसको किंग ऑफ सोलेमन उसकी जेलेसी से कंपेयर किया गया। जेलेसी से कैसे कंपेयर किया है, डेला सोचती है कि मैं खिड़की पर जाके बैठूंगी, मेरे बाल लटका के जो क्वीन है शिबा के उसके पास सब कुछ है, धन है, दौलत है, और मेरे जैसे बाल नहीं है, तो वो उसको ईर्ष्या फील होगी। और जिम ने इस तरह से सोचा कि उसके पास जो सोने की घड़ी है, वैसे सोने की घड़ी किसी के पास एग्जिस्टेंस नहीं है, तो किंग के पास सारा सारा संपत्ति सब कुछ है, पर उसके पास मेरे जैसे सोने की घड़ी नहीं है, तो इस तरह से उसको जेलेसी फील होगी। तो ये कंपैरिजन था, एक मेटाफर था पोएट का, इस दोनों को, इन दोनों की जो पोजेशंस है इसको अच्छा फील कराने का हमको। तो बेसिकली ये पोएम का एंड, ये जो राइटर है, स्टोरी है, इसका एंड।